नमस्कार दोस्तों, India ab bolega में आपका स्वागत है। जौनपुर में jalalpur थाना क्षेत्र के kotwalpur गांव में शुक्रवार को दिन दहाड़े बदमाशों ने युवक की चाकू घोंपकर हत्या करने के बाद शव को सड़क किनारे फेंक दिया। पुलिस के अनुसार मृत युवक अपराधी प्रवृत्ति का था। तीन संदिग्धों को हिरासत में लेकर पुलिस मामले की छानबीन में जुटी है। दुस्साहसिक वारदात से गांव में सनसनी फैल गई है। kotwalpur गांव निवासी 25 वर्षीय शुभम सिंह पुत्र त्रिभुवन सिंह सुबह करीब 10 बजे कुछ मित्रों के बुलाने पर घर से निकला था। करीब 4 बजे बाइक सवार 3-4 की संख्या में बदमाशों ने गांव के प्राथमिक विद्यालय के पास गले व सीने व शरीर में अन्य स्थानों पर चाकू घोंपकर शुभम सिंह को मौत के घाट उतार दिया। कातिल हत्या करने के बाद शव बाइक पर लादकर jalalpur की तरफ चले, लेकिन गांव में ही यादव बस्ती के पास सड़क किनारे फेंक कर भाग गए। किसी ग्रामीण ने शव देखकर शोर मचाया। सैकड़ों की संख्या में ग्रामीण जुट गए। वारदात से पूरे गांव में सनसनी फैल गई। पता चलने पर मृत युवक के परिजन भी मौके पर आ गए। घटना की सूचना थाने पर दी गई। थाना प्रभारी निरीक्षक सत्यप्रकाश सिंह मैं फोर्स मौके पर पहुंच गए। मृत शुभम सिंह के पिता त्रिभुवन सिंह ने गांव के ही तीन व्यक्तियों पर हत्या करने का आरोप लगाया है। पुलिस ने तीनों को हिरासत में लेकर पूछताछ शुरू कर दिया। थाना प्रभारी निरीक्षक ने बताया कि मृत शुभम सिंह के खिलाफ थाने में कई संगीन धाराओं में मुकदमा दर्ज है। हत्या के कारणों का पता लगाया जा रहा है। जल्द ही कातिलों को गिरफ्तार कर राजफाश कर दिया जाएगा। उधर घटना के बाद परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है। अब देखना यह है कि पुलिस मामले का खुलासा कब तक कर पाती है। वहीं क्षेत्र में घटना को लेकर ग्रामीणों में आक्रोश व्याप्त है।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन की घंटी जरूर दबाइए।